Hello students, how are you all. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले elements of yoga, यानी कि elements क्या हैं योगा के। तो देखिए योगा के 8 elements हैं जिसको मैं आप लोगों को वन बाय वन बताऊंगा। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं जो इनके elements हैं योगा के, ठीक है, 8 elements हैं। उनमें से जो पहला एलिमेंट हम लोग देख लेते हैं यम। यम का मतलब होता है एथिकल रूल्स, यानी कि जो हम अपनी लाइफ में जो भी हमारे कुछ रूल्स होते हैं, ठीक है, अच्छा क्या है बुरा क्या है, ये सब समझने समझते हैं जो हम लोग, ठीक है। उसमें से एथिकल का मतलब ये हो गया जो अच्छा है जो सही है वो हमें करना चाहिए, ठीक। तो इसमें कई सारे पॉइंट्स दिए हुए हैं जो कि है अहिंसा। अहिंसा का मतलब होता है नॉन वायलेंस, ठीक है, नॉन वायलेंस। अब देखो जो मैं ये जो पॉइंट्स बता रहा हूँ वो यम के अंदर है, ठीक है, यम के यानी कि जो एथिकल रूल्स हैं, ठीक, उसके अंदर गई अंतर्गत ये बताए गए हैं। तो इसमें जो है अहिंसा, ठीक, अहिंसा का मतलब होता है नॉन वायलेंस, यानी कि नॉन वायलेंस मतलब होता है कि किसी से झगड़ा नहीं करना, ठीक, ये सारी चीज़ें हो जाती हैं। फिर है सत्य। सत्य का मतलब होता है ट्रुथफुलनेस, यानी कि सच्चाई दिखाना, ठीक है। फिर है असत्य, ठीक, इसमें है नॉन स्टीलिंग, यानी कि चोरी नहीं करना, ठीक, किसी से झूठ नहीं बोलना, ये सारी चीज़ें रहती हैं। फिर आ जाता है ब्रह्मचर्य, ठीक, ब्रह्मचर्य का पालन करना। फिर नेक्स्ट पॉइंट जो है वो है अपरिग्रह, यानी कि नॉन पॉजिटिवनेस, यानी कि जो भी हम बाहर दुनिया में देख रहे हैं, ठीक, ऐसा नहीं है कि हम एकदम उसको देख देखकर हम ये बोले कि नहीं मुझे तो ये भी चाहिए वो भी चाहिए। तो हमें इस चीज़ पर थोड़ा फोकस करना चाहिए, अपने माइंड को कंट्रोल में रखना चाहिए, इस इस तरीके के बारे में बात की गई है। तो यम में एथिकल रूल्स ये बताए गए हैं। तो नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग की जो नियम है, नियम में क्या होता है, ठीक, नेक्स्ट जो पॉइंट है उसके बारे में बात करते हैं। अब ये जो नियम है, नियम सेकंड पॉइंट है, ठीक है, यहाँ पर, ठीक, सेकंड elements of yoga है। तो आ, पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि थोड़ा सा नॉइस आ रहा होगा तो प्लीज़ एडजस्ट कर लीजिएगा आप लोग, क्योंकि वीडियो में इस वक्त थोड़ा नॉइस है आसपास, ठीक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सेकंड पॉइंट में बोल रहे हैं नियम। नियम का मतलब है वर्चुअस हैबिट्स, यानी कि ऐसी हैबिट्स जो मतलब आध्यात्मिक हैबिट्स की बात कर रहे हैं हम लोग यहाँ पे, ठीक। तो इसमें क्या है, सबसे पहले बताया गया है शौच। यहाँ पे शौच का मतलब है क्लियरनेस ऑफ माइंड या क्लीनलीनेस ऑफ माइंड, यानी कि जो माइंड है उसमें शुद्धता होनी चाहिए, हमारा माइंड अच्छा होना चाहिए, ठीक है। किसी आ, मतलब हमारा जो हम कह सकते हैं कि हमें अच्छा सोचना चाहिए माइंड से, ठीक। बॉडी हमारी साफ़ सुथरी होनी चाहिए, ठीक, हमें स्नान वगैरह करना चाहिए, हमारी बॉडी बिल्कुल आ, सही होनी चाहिए, साफ़ सुथरी। फिर स्पीच, यानी कि जो हमारी स्पीच, हम जो जैसा बोल रहे हैं वो भी सही बोलना चाहिए हमें, ठीक है, अच्छा बोलना चाहिए। नेक्स्ट इसमें जो पॉइंट बोल रहे हैं वो क्या है, संतोष। संतोष का मतलब होता है कि जो भी हमारे आसपास लोग हैं हमें उन्हें एक्सेप्ट करना चाहिए, ठीक, जो भी हमारी लाइफ में चीज़ें हैं हमें उनको एक्सेप्ट करना चाहिए, संतोष में रहना चाहिए, ठीक। फिर है तपस। तपस का मतलब यहाँ पर हो जाता है कि हम जो तपस्या करते हैं, डिसिप्लिन जो है हमारी लाइफ में, ठीक है, प्रिजर्व परसीवरेंस जो होता है, ठीक, हम किसी लक्ष्य को, किसी गोल को हम लोग जो बनाते हैं अपना गोल, ठीक है, जो भी गोल बनाते हैं, जो भी डिसिप्लिन है हमारी लाइफ में, उसको मतलब गोल को डिसिप्लिन में अचीव करना, ठीक, और सही से अचीव करना, उसको थोड़ा इंतज़ार, उस मतलब एक तरीके से कह सकते हैं कि थोड़ा सा पेशेंस रख के काम करना, ये सारी चीज़ें बताई जाती हैं। फिर है स्वाध्याय। स्वाध्याय का मतलब है कि वेदों की स्टडी करना, ठीक, स्टडी ऑफ द वेदास, ठीक, स्टडी ऑफ सेल्फ, अपने बारे में समझना, अपने आप को समझना। फिर है ईश्वर प्राणा, इस, इसमें है नेक्स्ट पॉइंट जो है ईश्वर प्राणिधान, ठीक है, यानी कि ईश्वर के बारे में ध्यान लगाना, इस बारे में बताया गया है। अब बात करते हैं जो थर्ड पॉइंट है उसके बारे में। अब इस पॉइंट में बोल रहे हैं ना, थर्ड पॉइंट जो आप लोग देखें यहाँ पे थर्ड फोर्थ फिफ्थ पॉइंट लिखे हुए हैं, तो जो थर्ड पॉइंट में कह रहे हैं कि थर्ड पॉइंट में कह रहे हैं कि आसन, आसन का मतलब यहाँ पे क्या हो गया, पॉस्चर, ठीक है, एक पॉस्चर में बैठना, एक आसन में बैठना, जिससे क्या होता है कि जिससे हमारा माइंड रिलैक्स रहता है, हमारी बॉडी रिलैक्स रहती है, ठीक है, ये बताया गया है थर्ड पॉइंट में, ठीक, यानी कि जो थर्ड एलिमेंट है उसमें बताया गया है। फोर्थ एलिमेंट है यहाँ पर pranayama. pranayama का मतलब होता है कि ऐसे आसन करना, कंट्रोल ऑफ ब्रीथ, यानी कि जिससे हमारी जो आ, सांस लेने की हमारा जो तरीका है, ठीक, उस पर कंट्रोल करना, ठीक, हमारा हम कैसे उसको, हमारी जो ब्रीदिंग है, हम जो सांस लेते हैं उसको कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, हम आ, किस तरीके से सांस लें, ये भी बहुत अपने आप में इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आप लोगों को याद रखना है। फिर है Pratyahara. Pratyahara का मतलब होता है कि ड्रॉनिंग विद इन वंस अवेयरनेस, यानी कि यहाँ पे आ, हमारे जो एक्सपीरियंस है, हमारे जो सेंसेस हैं, ठीक है, उनको कंट्रोल करना, ठीक, एक्सटर्नल ऑब्जेक्ट्स जो भी हैं, हम आसपास अपनी लाइफ में जो भी देख रहे हैं, ठीक, बाहरी जो ऑब्जेक्ट्स हैं उनसे ऐसा अटैचमेंट एकदम नहीं हो जाना, अपने आप को कंट्रोल में रखना, ठीक है, अवेयरनेस होना अपने आप की, ठीक है, ये चीज़ बताई गई है, ठीक है, जैसा कि मैं आप लोगों को समझा पा रहा हूँ। तो नेक्स्ट जो पॉइंट हम लोग देख लेते हैं, मतलब जो हमारा जो नेक्स्ट एलिमेंट है वो देख लेते हैं योगा का। अब जो हमारे पास सिक्स्थ पॉइंट है वो है धारण। धारण का मतलब यहाँ पे क्या हो गया कि कंसंट्रेशन, यानी कि ध्यान लगाना, ठीक। अब वन पॉइंटेडनेस ऑफ माइंड, यहाँ पे एक वर्ड यूज हुआ है कि वन पॉइंटेड, यानी यानी कि हमारा जो माइंड है उसको एक पॉइंट पर टिकाए रखना, ठीक है, टू होल्ड, मतलब होल्ड करके रखना, मेंटेन करके रखना, कीप, यानी कि उसको मेंटेन रखना एक तरीके से, ठीक, ये चीज़ बताई गई है धारण में, ठीक, कंसंट्रेशन बताया गया है। फिर है एक ध्यान। ध्यान का मतलब क्या हो गया कि जो धारण किया है, यानी कि जो एक पॉइंट पे माइंड टिका है, ठीक, एक पॉइंट के बारे में माइंड जो सोच रहा है किसी भी चीज़ के बारे में, तो उस पर ध्यान लगाना, ठीक है, उस पर लंबे समय के लिए ध्यान लगाना, ठीक है, रिफ्लेक्टिंग ऑन what ever धारण हैज़ फोकस्ड ऑन, कंटेम्पलेटिंग, ठीक है, ध्यान मतलब एक तरीके से हम कह सकते हैं धारण के बाद होता है ध्यान, ठीक। अब ध्यान के बाद एक जो पॉइंट आप लोगों को दिख रहा है समाधि। यहाँ पे मतलब समाधि का मतलब क्या है, देखिए समाधि जो होती है वो धारण और ध्यान के बाद वाला जो स्टेप है वो है समाधि। समाधि का मतलब होता है एक साथ होना, ठीक है, ज्वाइनिंग, कंबाइनिंग, इसके मीनिंग दिए हुए हैं। कंबाइनिंग विद यूनियन, यानी कि एक तरीके से कह सकते हैं कि अपने आप को पूरी तरीके से जानना, एक ऐसा एक्सपीरियंस होता है इसमें समाधि में, ठीक है। इसका हम लोग कह सकते हैं कि हारमोनियस होल, या फिर पुटिंग टुगेदर, यानी कि एक साथ जुड़ जाना, ईश्वर से जुड़ना, ठीक, अपने आप को एकदम भूल जाना, ऐसी एक एक्सपीरियंस इसमें होता है जैसा कि बताया गया है। तो स्टूडेंट्स यही जो आठ पॉइंट्स मैंने आप लोगों को बताए हैं, ये आठ elements हैं योगा के। तो I hope मैं आप लोगों को इन पॉइंट्स को समझाने में आ, समर्थ रहा हूँगा, मुझे ऐसा लगता है। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड कमेंट कीजिए।